नमस्कार दोस्तों, कोरोना महामारी के रूप में फैलती जा रही है। जिस तरह से भारत में इसके मरीजों की संख्या बढ़ रही है, उससे हम कुछ भी अनुमान लगा नहीं सकते हैं और इसके बचने के लिए जो उपाय है वो हम कर ही रहे हैं। लेकिन आज शाम में प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो सजेशन दिए हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। उन्होंने लोगों से अपील की है कि इस आने वाले संडे के दिन आप जब तक ज़रूरत ना हो तब तक बाहर ना निकले। एक तरह से जनता कर्फ्यू लगाएं जो जनता के द्वारा जनता के हित के लिए है। मेरा तो मानना ये है कि इस संडे को क्यों, बाकी दिन जब तक आपको ज़रूरत ना है आप बाहर नहीं निकले। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि यदि उनके ऑफिस में छुट्टियां हो गई है तो वो बोलते हैं कि चलो कुछ काम निपटा लिया जाए। अरे भाई, आपको छुट्टी दी गई है इसलिए कि आप कोरोना से संक्रमित ना हो, आप अपने घर में रहें, कम से कम बाहर निकलें। लेकिन लोग इसके भी फ़ायदे उठा रहे हैं। खैर, ये तो लोगों की अपनी अपनी सोच है, मगर फिर भी मोदी जी की कई बातों पर आप अमल करें, ज़रूरत ना हो तो ना निकले और साथ ही साथ अपने आसपास के लोगों को जागरूक करें कोरोना के बारे में, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है कि यदि आप सिर्फ अपने आप को इससे ना बचाएं, ये बीमारी सराउंडिंग जो आपके आसपास रहने वाले लोग हैं उनसे भी आपको हो सकती है। तो आप जितना हाइजीन अपने आप के बारे में और जितना हाइजीन आप अपने आप को रखते हैं, आप अपने आसपास के लोगों को भी बताएं कि भाई आप भी इसी तरह से रहो और उन्हें भी इनके सामान्य जो चीज़ें हैं जैसे कि हैंड वॉश करना या सारी चीज़ें अपने चेहरे को ढक के रखना, जब छींक आती है या खांसी आती है तो रुमाल से या किसी कपड़े से या फिर इस तरह से कोहनी से आप अपने चेहरे को ढक के रखें। कोरोना महामारी है, हमें इनसे लड़ना है और जब हम और आप ही तैयार नहीं होंगे तो हम इस लड़ाई में कैसे आगे आ पाएंगे। साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी की जो अपील थी, मैं तो ये कहता हूँ कि हर एक दिन जो है वो जनता कर्फ्यू होना चाहिए। जब तक ज़रूरत ना हो आप बाहर ना निकले। तो फिर आप करेंगे तो करेंगे क्या? घर में बैठकर टीवी देखेंगे, टीवी पर भी कोरोना आता है, सोशल मीडिया पर भी कोरोना है। आप व्हाट्सएप खोलेंगे तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में तो गजब की गंध मची हुई है। वहाँ पर कोरोना को लेकर अलग-अलग तरह के वीडियोस वायरल हो रहे हैं। खैर, मैं उस पर अभी चर्चा नहीं करने वाला हूँ। तो मेरा एक छोटा सा सजेशन है, आप किताब की ओर ध्यान दें। बुक जो है वो इंसान का हमेशा अच्छा साथी रहा है। तो यदि आप घर में बंद हैं या फिर आपके ऑफिस से आपको छुट्टी मिल गई है कि आपको या फिर आपको घर से काम करने के लिए कहा गया है, तो टीवी, सोशल मीडिया इन सब चीज़ों से कुछ दिन दूरी बनाएँ और किताब से दोस्ती रखें, क्योंकि कुछ अच्छी बुक खरीद लें या ऑर्डर कर दें ऑनलाइन, क्योंकि अभी अमेज़न और फ्लिपकार्ट डिलीवरी कर रही है। हो सकता है कि आने वाले समय में ये भी डिलीवरियाँ बंद हो जाएँ, तो आप किताब ऑर्डर कर लें, उस बुक को पढ़ें, क्योंकि हमें नहीं पता कि कोरोना का संकट किस तरह से होगा और हमारी सरकार कितनी तैयार है इसके लिए। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि हम अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए जितना सजग है, उसी तरह से आसपास के लोगों को भी जागरूक करें इसके बारे में और सा और कोशिश करें कि अफवाहों पर ध्यान कम से कम दें और सतर्क रहें, जो क्या हो रहा है।